नमस्कार दोस्तों, पॉपुलर वीडियो भंडार चैनल के अंदर आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम आए हैं जीनियस हाई स्कूल के अंदर, जो कि प्रिंसिपल सर है, जो कि सर्व हरियाणा प्राइवेट स्कूल संघ के स्टेट प्रेसिडेंट है। तो आज हम सर से डिस्कस करना चाहते हैं कि जो बच्चे स्कूलों के अंदर पढ़ रहे पढ़ रहे थे, पढ़ रहे नहीं पढ़ रहे थे, आज उनकी क्या स्थिति है। नमस्कार जी।
नमस्कार।
सर आपका शुभ नाम?
नरेंद्र सेठी।
तो सर आप बच्चों के बारे में क्या कहना चाहोगे कि जो पिछली बार लॉकडाउन लगा था, बच्चों की इतनी बुरी हालत हो गई थी, और अब आप उनके बारे में क्या कहना चाहोगे सर?
सबसे पहले तो मैं हमारे संगठन सर्व हरियाणा प्राइवेट स्कूल संघ की तरफ से मुख्यमंत्री का, शिक्षा मंत्री का और डॉक्टर जगबीर सिंह चेयरमैन और दूसरे सभी एमएलए हिसार से स्पीकर साहब का इस बात का धन्यवाद करना चाहूँगा। उन्होंने एक साल की एक्सटेंशन बढ़ाई है और स्कूलों को राहत दी है। जो स्कूलों के बच्चों के फार्म नहीं भरे जा रहे थे वो फार्म भरे जाएंगे। लेकिन इसी के साथ साथ हम उनसे ये गुहार करना चाहते हैं कि हम जो स्कूल संचालक हैं, हमारे साथ जुड़ा हुआ है हज़ारों लाखों विद्यार्थी हैं, उनका भविष्य अंधकार में है, क्योंकि लगातार दो सालों से ऐसे ही रुकावटें आ रही हैं। कभी स्कूल खोल दिए, कभी बंद कर दिए, बच्चे बड़ा पढ़ाई से बिल्कुल पिछड़ गए हैं। जैसा भी विकास जी ने बताया कि आप क्या सोचते हैं कि बच्चों का भविष्य बन पाएगा इसमें? बिल्कुल नहीं बन पाएगा। थोड़ा बहुत बच्चे कुछ सीखे थे, अब पीछे कुछ चार पाँच महीने स्कूल लग पाए थे, लेकिन अब फिर दोबारा बंद कर दिए जाने से, लॉकडाउन लगाने की वजह से जो है ना बच्चों का बहुत नुकसान हो रहा है। हम देख रहे हैं कि हमारे आस पड़ोस में सब कुछ खुला है, बाजार खुले हैं, शराब के ठेके खुले हैं और इकट्ठे होने के लिए 300-400 की इजाज़त दी जाती है। यहाँ तक कि स्कूलों में तो कोरोना के नियमों का पालन करते हुए जो बच्चे जो है अलग अलग बैठते हैं, हर चीज़ का पालन करते हैं स्कूल संचालक भी, बच्चे भी। तो ऐसी स्थिति में स्कूलों को बंद करके बच्चों का भविष्य खराब करना और इतने लाखों हज़ारों लोगों का जो है ना रोजगार को ख़त्म करना बहुत ही चिंतनीय विषय। हम सरकार से गुहार करते हैं कि जल्द से जल्द स्कूल खोले जाएं ताकि बच्चों का भविष्य संवर सके।
तो दोस्तों सर का कहना है कि शराब के ठेके खुले हैं, बार खुले हैं, सारी चीज़ें खुली हैं, आखिर स्कूल को ही क्यों बंद किया गया? आखिर बच्चों को ही आखिर बच्चों को ही शिक्षा से वंचित क्यों किया जा रहा है? तो इसी प्रकार से इस प्रकार से सारे बच्चे तो क्या अनपढ़ की तरह हो जाएंगे। मैम पहले आपका नाम, शुभ नाम क्या है मैम?
मधु सेठी।
तो आप मैम बच्चों के बारे में क्या कहना चाहोगे कि उनके भविष्य के बारे में, कि आगे आने वाले टाइम में हो सकता है बच्चे अनपढ़ ही रह जाए अगर ये हालात हो जाए तो, तो आपका इसके बारे में क्या विचार है मैम?
बच्चों का भविष्य बहुत ही चिंतनीय विषय है, क्योंकि पहले बच्चे बहुत ठीक पढ़ रहे थे, जैसे ही लॉकडाउन लगा एक साल के बाद स्कूल खुले और बच्चे बिल्कुल पढ़ाई से बिल्कुल छूट ही गए। उनको पता ही नहीं कि पढ़ाई क्या है। ऑनलाइन क्लासेस तो चली, बट बच्चों ने इनका कोई प्रयोग नहीं किया। उसके क्या क्या मोबाइल का बुरा प्रयोग किया कि कोई गेम खेलने, कुछ और करना, बच्चों ने कोई पढ़ाई नहीं की।
अब लॉकडाउन के बाद अब स्कूल खुले, चार से पाँच महीने बच्चे आए स्कूलों में। जैसे ही बच्चे स्कूलों में आए, अभी तो बच्चे लाइन पर ही आए थे, पढ़ना स्टार्ट ही किया था, सिलेबस ही कवर हुआ था। अब प्रोग्रेस तो अब होनी थी, अब दोबारा लॉकडाउन कर दिया। तो इससे क्या हुआ, बच्चे नुकसान किसका है? बच्चों का और स्कूल संचालक का है। स्कूल संचालक भी बहुत ज़्यादा टेंशन में है, कई तो सुसाइड तक करने के लिए तैयार हो रहे हैं, उनकी रोजी रोटी पर बहुत दिक्कतें आ रही हैं।
तो मैम यहाँ पर बच्चों की क्या स्थिति है स्कूल के अंदर, जीनियस हाई स्कूल के अंदर, कि बच्चे क्या पढ़ने से वंचित हो रहे हैं या बच्चों को यही सोच रहे हैं? देखो कई बच्चे तो यही सोचते हैं कि हमें पढ़ने से कोई इंटरेस्ट नहीं है, तो यहाँ पे क्या स्थिति है बच्चों की?
नहीं, बच्चे पढ़ने के लिए बहुत रेडी हैं, बच्चे स्कूल आने के लिए भी तैयार हैं। स्कूल में सभी नियमों का प्रयोग किया, पालन किया जाता है, कोरोना के सभी नियम, यहाँ पर सैनिटाइजर वगैरह सब कुछ है, पर पर यही है कि सरकार ही नहीं चाहती कि बच्चे पढ़ें।
तो मैम अब आपका क्या कहना है कि सरकार क्या करे स्कूलों के प्रति?
सरकार से अनुरोध है कि जल्द जल्द से जल्द स्कूल खोले जाएं ताकि बच्चों का भविष्य उज्जवल हो और जो स्कूल संचालक है वो भी टेंशन से मुक्ति पा सकें।
तो मैम जो जिस प्रकार से टीचर है यहाँ पर पढ़ाते हैं वो भी सैलरी के प्रति बिल्कुल मतलब वंचित हो गए, तो आपका भी जो है क्या आपका भी जो आर्थिक सिस्टम है वो बिगड़ा हुआ है?
बिल्कुल जी। हाँ, हमारा आर्थिक तो बहुत ज़्यादा ही बिगड़ा हुआ है। अगर हम बच्चे यहाँ पर बच्चे फीस देंगे तभी हम पेरेंट्स टीचर्स को पे दे पाएंगे। अगर पेरेंट्स ही फीस नहीं देंगे तो हम टीचर्स को पे कैसे करेंगे? ये तो सरकार भी ऐसा नहीं है कि सरकार भी कुछ आर्थिक सहायता दे। सरकार से भी अनुरोध है कि प्राइवेट स्कूल का प्राइवेट स्कूलों को वित्तीय सहायता दी जाए ताकि वो अपना जीवन बसर कर सकें।
तो दोस्तों <clears throat> आज का ये मुद्दा है कि आखिर स्कूल क्यों नहीं खुल रहे, सारी चीज़ें खुली हैं तो मैम बोल रहे हैं कि जो प्राइवेट स्कूल है या सरकारी स्कूल है, कोई भी स्कूल है, इनको खोला जाना चाहिए ताकि बच्चों की शिक्षा के विरुद्ध कोई भी षड्यंत्र ना रचा जा सके और बच्चों को आगे बढ़ाया जा सके। तो अब हम सुरेंद्र सर आए हुए हैं तो उनसे कुछ डिस्कस करते हैं इनके प्रति। नमस्कार जी। नमस्कार जी।
नमस्कार जी।
तो सर आपका क्या कहना है कि बच्चों के प्रति कि स्कूल अगर खोलने चाहिए तो कब खोलने चाहिए?
बात ऐसे है सर, स्कूल तो जितनी जल्दी खुलेंगे उतना ही फ़ायदा होगा बच्चों को, क्योंकि लगातार दो साल से हम देखते आ रहे हैं कि जो बच्चों की शिक्षा है वो लगातार लगातार कम होती जा रही है। ना ही उनके भविष्य के प्रति सरकार चिंतित है और सबसे बड़ी बात, ना उनके भविष्य के प्रति उनके पेरेंट्स चिंतित है। तो सरकार को चाहिए कि वो जल्दी से जल्दी स्कूल खोले और जो बच्चे हैं अपनी जो पढ़ाई दोबारा से सही तरीके से शुरू कर सके।
मतलब मेन दिक्कत ये है क्योंकि एक माँ बाप तो नहीं चाहता वह गाँव के अंदर यही होता है कि बच्चों की फ़ीस दे या ना दे, उनको इतनी टेंशन नहीं रहती। एक टीचर ही ऐसा होता है जो बच्चों के प्रति जागरूक होता है कि बच, कि मेरे स्कूल का जो रिजल्ट हो डाउन ना जाए, मेरे बच्चे आगे बढ़ें। तो आप सर इसके बारे में अब लास्ट में क्या कहना चाहोगे कि बच्चे किस प्रकार से अपनी स्टडी को जारी करें और कैसे जारी करें?
देखो, सरकार ये कह रही है कि ऑनलाइन शिक्षा जारी करो, ठीक है, हम अपनी तरफ से प्रयास कर रहे हैं भाई ऑनलाइन शिक्षा हम दें, लेकिन गांव में ऐसे परिवार हैं, ऐसे गरीब परिवार हैं जिनके पास साधन नहीं है, मोबाइल नहीं ले सकते। एक परिवार में पाँच पाँच बच्चे हैं तो पाँच पाँच मोबाइल वो कहाँ से लेके दें बच्चों को? तो इस प्रकार से जो शिक्षा का सही तरीका है वो ऑफलाइन है, स्कूल है, स्कूल ही सबसे बड़ा साधन है। कोचिंग सेंटर्स हैं, स्कूल्स हैं, जो भी और संस्थान खुले हुए हैं शिक्षण के, शिक्षा के, वो सभी के सभी जो है ना बच्चों को शिक्षा देने के लिए उपयुक्त है और बच्चे वहीं पर ही अपना ज़्यादा विकास कर पाते हैं, वहीं से सीख पाते हैं, वहीं से उनकी दिशा निर्धारित होती है, ना कि केवल ऑनलाइन शिक्षा से। कि ऑनलाइन शिक्षा से क्या सीखेंगे बच्चे? सिर्फ वो मोबाइल उठा के मोबाइल में जो है ना कुछ काम देख लेंगे और जो और दूसरी चीज़ें जो मोबाइल में आकर्षित करती हैं उनकी तरफ ध्यान दे देंगे। लेकिन अगर सर्वांगीण विकास है बच्चों का, शिक्षा का, खेल का, दूसरी अन्य गतिविधियों का, वो केवल स्कूल और संस्थाएं कर सकती हैं। तो हम आज इस चैनल के माध्यम से, विकास जी के माध्यम से सरकार से अनुरोध करते हैं कि वो जल्द से जल्द स्कूल खोलें, ताकि बहुत से जो विद्यार्थी हैं हमारे और इससे जुड़ा हुआ बहुत सारे रोजगार हैं, वो सभी के सभी चलते रहें। जिस प्रकार से सरकार ने दूसरी चीज़ें खोली हुई हैं, स्कूलों को भी प्राथमिकता पहले, शिक्षण संस्थानों को भी प्राथमिकता पहले, उन्हें जल्द से जल्द खोला जाए।
तो सर अब जो अगर इन्हों जैसे सरकार ने अब लॉकडाउन नहीं खोला, कहने का मतलब जब सरकार मतलब सरकार ने स्कूलों को खोलने की परमिशन नहीं दी, तो इसके बारे में आप आगे क्या करना चाहोगे अपनी तरफ से?
हम सरकार से पहले तो अनुरोध करते हैं कि वो जल्द से जल्द स्कूल खोल दे, नहीं तो हम हमारे सर्व हरियाणा प्राइवेट स्कूल संघ की तरफ से और सभी पेरेंट्स और सभी जागरूक ग्रामीणों से साथ लेके उनको जो है ना सरकार के विरुद्ध आवाज़ भी उठाएंगे, प्रदर्शन भी करेंगे, जो भी हमारे से बन पड़ेगा इसके संबंध में हम सड़कों पे भी उतरेंगे। किसी न किसी तरीके से स्कूल खुलवाने के लिए हमारा संगठन पूरा का पूरा जोर लगाएगा ताकि बच्चों की पढ़ाई खराब ना हो।
हाँ, तो मैम आपकी क्या राय है, क्या आप सर की बात से सहमत हो?
हाँ, मैं बिल्कुल सर की इस बात से सहमत हूँ। स्कूल को खुलवाने के लिए हम कोई भी कदम उठाने के लिए परमानेंट तैयार रहेंगे।
तो दोस्तों आप देख सकते हो आज का हमारा यही मुद्दा था कि जो प्राइवेट स्कूल है या सरकारी स्कूल है उसमें तो बच्चे पढ़ते ही हैं, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो। तो बच्चों का पढ़ना अनिवार्य होता है, ज़रूरी होता है, क्योंकि वो बच्चे अगर एक साल के अंदर गैप हो जाता है तो पीछे वाली सारी चीज़ें भूल जाते हैं। तो अपना यही मोटिव था आज कि आपको जागरूक करना कि ये सरकार जो कुछ कर रही है इनके प्रति आवाज़ उठाना, इनके विरुद्ध आवाज़ उठाना, ताकि आपके बच्चे आने वाले भविष्य में कोई ऐसा मतलब शिक्षा के प्रति वंचित ना रह सके। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे
मातरम।
वंदे मातरम।
Thank you.